हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको चेहरे के रंग को गोरा करने का और चेहरे को ग्लोइंग बनाने का एक असरदार घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे के रंग में बहुत ज़्यादा निखार आएगा, आपकी त्वचा का कालापन दूर होगा, साथ ही यह नुस्खा आपकी त्वचा को ग्लोइंग बनाएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप आगे भी मेरे आने वाले सभी नए वीडियोस को देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चेहरे के रंग को निखारने के लिए और चेहरे को चमकदार बनाने के लिए मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ, इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा दही। आपको दही लेना है एक चम्मच। दही हमारी त्वचा को निखारने में बहुत ज़्यादा कारगर होता है। दही के इस्तेमाल से हमारी त्वचा स्मूथ होती है, हमारी त्वचा का रूखापन दूर होता है, साथ ही दही के इस्तेमाल से त्वचा ग्लोइंग होती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है टमाटर का रस। आपको इसमें एक चम्मच टमाटर का रस मिक्स कर लेना है। टमाटर का रस हमारी त्वचा को गोरा बनाता है, साथ ही यह हमारी त्वचा के दाग धब्बों को दूर करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। आपको इसमें आधा चम्मच शहद मिक्स कर लेना है। शहद नेचुरल मॉइस्चराइजर का काम करता है, जिससे हमारी त्वचा मॉइस्चराइज होती है और हमारी त्वचा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ग्लोइंग दिखती है। इन सारी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब आप इसे अपने चेहरे पर लगा करके थोड़ी देर तक आप इससे मसाज करें। इस तरह से मसाज करें। चार से पाँच मिनट मसाज करने के बाद आप इसे बीस मिनट के लिए लगा करके अपने चेहरे पर छोड़ दें। बीस मिनट के बाद आप नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को धो लें। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं या हफ्ते में तीन बार इसका इस्तेमाल आप जरूर करें। आपको गोरा निखरा और चमकदार चेहरे के अलावा ये आपके चेहरे के दाग धब्बों को दूर करेगा, साथ ही इससे आपकी त्वचा ग्लोइंग होगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।